मैं कह रहा था कि हमारे जीवन में इसी प्रकार अप एंड डाउन आते रहते हैं, सुख और दुख आते रहते हैं, लेकिन जिंदगी का नाम ही यही है कि उतार और चढ़ाव। जैसे ईसीजी किया जाए हार्ट का, जो मशीन होता है ईसीजी का मशीन, उसमें हार्ट का ईसीजी किया जाए और उसका रिजल्ट आए, अगर रिजल्ट में बराबर की रख-, रेखा है, जो लाइन है वो एकदम सीधी जाती हो, तो आदमी क्या होगा? आदमी मर जाएगा। जिस आदमी की मौत हो चुकी होगी उसी की सीधी रेखा जाएगी। लेकिन यदि कोई आदमी जीवित है तो वो जो ग्राफ होगा वो कोई ऊपर कोई नीचे, कोई ऊपर कोई नीचे। इसी प्रकार यदि हमारे, हमारा जीवन है, यदि हम जीवन जी रहे हैं तो हमारे जीवन में भी दुख आएंगे और सुख भी आएंगे। लेकिन इन सुख और दुख में यदि हम अपने आप को, अपने मन को यदि हर्षित और क्षोभित करते हैं, यदि हम अपने जीवन को दुखी और प्रसन्न करते हैं, तो ये हमारी नासमझी है। इन सब से हमें अनासक्त होकर के एक निर्लेप जीवन जीना है, सुखमय और शांतिमय जीवन जीना है। और इसी को ही कहते हैं आत्यंतिक सुख, जिसको पाने के लिए हम सब लालायित हैं। ऐसा सुख जो कभी छूटे ना, कोई बिगड़े ना। ऐसा समय आए कि हमारे जो मन में प्रसन्नता है वो प्रसन्नता कभी गायब ना हो। तो मैं कह रहा था कि हम अपने जीवन को इस ढंग से बनाएं कि हमें कभी दुख ना हो, कभी पीड़ा ना हो, कभी कष्ट ना हो, और फिर हम उस आत्यंतिक सुख को पा करके तृप्त हो जाएं। बस इतना ही कहकर।